Hello friends, you are welcome to my channel Study with Arti Gupta. Friends, आज इस वीडियो में हम लोग एक पोयम पढ़ेंगे। उस पोयम का नेम है The Emperor of Ice-Cream. इस पोयम को लिखा था Wallace Stevens ने और ये पोयम इनके फर्स्ट कलेक्शन से ली गई थी। इनका जो फर्स्ट कलेक्शन ऑफ पोएट्री था उसका नेम है Harmonium और वो पब्लिश हुआ था 1923 में। तो ये तो था फ्रेंड्स का बेसिक इंट्रोडक्शन। अब एक्चुअली इसका जो टाइटल है The Emperor of Ice-Cream, यहाँ पे आइसक्रीम की कंपेयर की गई है लाइफ से। जैसे कि कह रहे हैं कि आइसक्रीम है, आइसक्रीम मेल्ट हो इसके पहले ही आप इसको टेस्ट कर लो, आप इसको खा लो। जो ऐसा करता है वो एम्परर होता है। वैसे ही जैसे लाइफ है, जिसको अच्छे से लाइफ जीना आ जाती है, जो अपनी लाइफ को एंजॉय कर लेता है, वो एम्परर होता है। तो कह रहे हैं लाइफ आपकी डिके हो जाए, डिस्ट्रॉय हो जाए, डेथ आ जाए और अपनी आप लाइफ को एंजॉय ना कर पाओ, आप सिर्फ शो ऑफ करने लगो, तो वो एम्परर नहीं कहलाता। तो आप समझ गए होंगे आइसक्रीम मतलब लाइफ। आइसक्रीम का एम्परर भी वही होता है जो उस वो डिस्ट्रॉय होने से पहले उसको खा ले, और लाइफ का भी एम्परर वही होता है जो अपनी लाइफ को अच्छे से इंजॉय कर ले। अब फ्रेंड्स देख लेते हैं इसका लाइन वाइज लाइन एक्सप्लेनेशन। तो इसका फर्स्ट स्टेंजा है call the roller of big cigars the muscular one. कह रहे call the roller of big cigars. Big cigars, big cigar का मतलब क्या है यहाँ पे? वैसे जो सिगरेट होता है वो छोटे साइज़ का होता है और पतला भी होता है, बट जो सिगार्स होता है वो मोटा भी होता है और उसको रोल करने के लिए काफ़ी ताकत की ज़रूरत होती है। तो पोइट हमारा कह रहा है यहाँ पे कॉल द रोलर, रोल करने वाले रोलर को बुलाओ। क्या रोल करना है? बिग सिगार्स को रोल करना है। और ये काम कौन करेगा? द मस्कुलर वन, जो पावरफुल होगा, जिसकी मसल्स होंगी, मतलब जो स्ट्रांग होगा, क्योंकि कोई दुबला पतला इंसान इस काम को नहीं कर पाएगा। आगे लाइन में बोलते हैं and bid him whip in kitchen cups concupiscent cups. कह रहे बिड, बिड का मतलब बोलना और विप का मतलब मिक्स करना, कि जाओ और उससे बोलो। किससे बोलो? जो मस्कुलर वन है, कि वो, अ, जो कट्स रखा है उसको मिक्स करने का काम करे। इन किचन कप्स, कॉन्क्यूपिसेंट का मतलब है कॉन्क्यूपिसेंट, कॉन्क्यूपिसेंट का मतलब होता है डिज़ायर, स्ट्रॉन्ग डिज़ायर। स्पेशली ये रिलेटेड होता है सेक्सुअल डिज़ायर से, बट यहाँ सेक्सुअल डिज़ायर से मतलब नहीं है। कह रहे हैं उस दही को इतना ज़्यादा विप करो, इतना ज़्यादा मिक्स करो कि वो एकदम ऐसा हो जाए, लचीला हो जाए कि उसको देखिए आपका मन करने लगे खाने का। तो उस मस्कुलर वन से कहो कि वो जाके किचन में उस दही को मिक्स करे। Let the wenches dawdle in such dress as they are used.
यहाँ वेंचेस का मतलब है गर्ल्स के और डॉडल का मतलब होता है धीमे धीमे चलना। तो पोइट हमारा कह रहा है कि लेट द वेंचेस डॉडल, उन लड़कियों को धीमे धीमे चलने दो, इन सच ड्रेस, उन्हीं ड्रेस में, as they are use to wear, जो कि वो डेली में पहनने की हैबिचुअल हैं, मतलब कंफर्टेबल के हिसाब से उनको शो ऑफ नहीं करना है। जो वो लड़कियाँ डेली में ड्रेस पहनती हैं उनको वही ड्रेस पहनने दो और वो धीमे धीमे चल रही हैं तो उनको चलने दो। And let the boys bring flowers in last month's newspapers. जो बॉयज़ हैं, जो फ्लावर्स लेके आने वाले हैं आज की रात, उनको फ्लावर्स को लाने दो। लेकिन फ्लावर्स में बहुत ज़्यादा डेकोरेशन की ज़रूरत नहीं है। जो लास्ट मंथ के न्यूज़पेपर्स पड़े हैं उनको उसी न्यूज़पेपर्स में रैप करके फ्लावर्स को लाने दो। Let be be final of seem the only emperor is the emperor of ice cream. कह let be be final of seem, कह रहे फाइनली हमें ऐसा लगता है, मतलब ये प्रतीत होता है कि जो only emperor is the emperor of ice cream, उस आइसक्रीम का केवल एम्परर वही होता है, रियल में एम्परर वही होता है जो कि इन सब चीज़ों को का दिखावा नहीं करता, ऐसा प्रतीत नहीं होता। मतलब जब आप फर्स्ट स्टैंजा पढ़ोगे तो आपको ऐसा लगेगा सीन देख के जैसे किसी पार्टी का सीन चल रहा है और वहाँ पे ये सब तैयारियाँ हो रही हैं, बट ऐसा कुछ भी नहीं है इसमें। राइटर है वो कह रहा है कि जो चीज़ें हैं वो नॉर्मल है, उनको नॉर्मल ही रहने दो, शो ऑफ मत करो। Second stanza, take from the dresser of deal lacking the three glass knobs. कह रहे take from the dresser of deal. Dresser का मतलब है जैसे कि आप ये अलमीरा देख रहे हैं छोटी सी ड्रेसर, एक मीन्स दराज टाइप का होता है, एक अलमारी होती है जो कि बहुत ही चीप टाइप की क्वालिटी की लकड़ी से बनी हुई होती है। नॉब्स, नॉब्स का मतलब होता है जिसको पकड़ के हम लोग उसको खोलते हैं, ड्रॉल को। तो कह रहे हैं take from the dresser of deal lacking the three glass knobs. ये जो ड्रॉयर रखी है, ये जो ड्रेसर रखा है जिसके थ्री नॉब्स गायब हैं, लैक का मतलब कमी है। That sheet on which she embroider fan tails once and spread it so as to cover her face. ये जो ड्रॉयर रखा है, जो ड्रेसर रखा है, इससे उस शीट को निकालो, ऑन विच जिस पर शी एम्ब्रॉयडर, कोई लेडी है जिसकी डेड बॉडी यहाँ पे पड़ी हुई है सेकेंड स्टेंजा में, उसी लेडी ने अपने मरने से पहले उस शीट पे एक फैन टेल से कढ़ाई की थी। एम्ब्रॉयडरी का मतलब कढ़ाई करना।
वही सीट उस ड्रेसर से निकालो और इसके ऊपर स्प्रेड कर दो, मतलब इसके ऊपर डाल दो डेड बॉडी के ऊपर, जिससे इसका फेस कवर हो जाए। नेक्स्ट लाइन है, if her horny feet protrude they come to show how cold she is and dumb. If, if का मतलब अगर, अगर उसके हॉर्नी फीट, हॉर्नी क्यों बोला जा रहा है, क्योंकि उसके जो पैर है ना वो बहुत ही ज़्यादा घिसे हुए हैं, और प्रोट्रूड का मतलब होता है बाहर की ओर निकलना। कह रहे अगर इसके ये फटे हुए पैर, घिसे हुए पैर अगर बाहर निकल आए, दे कम टू शो, तो सब लोग देख लेंगे। क्या सबको पता चल जाएगा? हाउ कोल्ड शी इज़, कि वो कितनी ठंडी है, एंड डम, डम का मतलब साइलेंट, और कितनी साइलेंट है। इससे हमें ये पता चलता है कि ये जो वुमेन है यहाँ पे, उस वुमेन की डेथ हो चुकी है और उसकी डेड बॉडी यहाँ पर पड़ी हुई है। Let the lamp affix its beam, जो लैम्प है उसको एक ही जगह फिक्स कर दो, इसकी बीम जिससे एक ही तरफ से निकले। The only emperor is the emperor of ice cream, और एम्परर रियल लाइफ का एम्परर वही होता है जो इन सब चीज़ों को करता है। मतलब ये लाइन आपकी फर्स्ट स्टेंजा जब ख़त्म होता है तब भी रिपीट हुई है, और जब सेकेंड स्टेंजा फिनिश होता है तब भी ये लाइन रिपीट हुई है। इस लाइन पे इन्होंने स्ट्रेस डाला है, ये सोच के स्ट्रेस डाला है कि हमें जो रियलिटी है उसी में जीना चाहिए। ये जो वुमेन है ये बहुत ही ज़्यादा पुअर है, इसका फिजिकल स्ट्रक्चर से हमें पता चल रहा है। पहले हमने इसके, अ, रूम का स्ट्रक्चर देखा कि इसका रूम किस तरीके का है, उसमें क्या-क्या सामान रखा है, किस क्वालिटी का रखा है। फिर इस वुमेन के फिजिकल स्ट्रक्चर को देखा कि उससे पता चला कि वो वुमेन कितनी ही ज़्यादा गरीब है। तो फ्रेंड्स एग्जैक्टली इस पोएम में Wallace Stevens हमें लाइफ की रियलिटी के बारे में बताना चाहते हैं कि रियल लाइफ का हीरो, रियल लाइफ में एम्परर वही होता है जो शो ऑफ नहीं करता और अपनी लाइफ को एंजॉय करता है, सिचुएशन चाहे जैसी भी हो। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। आई एम श्योर कि आपको पोएम समझ में आ गई होगी। अगर पोएम आपको समझ में आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए। मैं जल्दी ही आपसे एक न्यू वीडियो के साथ मिलूंगी। Thank you so much.